गुरुवार के दिन भूलकर भी न करें ये सात काम, वरना व्रत का नहीं मिलेगा फायदा। धार्मिक शास्त्रों में जिस तरह सप्ताह का हर दिन विशेष माना गया है, वैसे ही हर दिन के देवता भी निश्चित है। गुरुवार का दिन श्रीहरि विष्णु तथा देवगुरु बृहस्पति का माना गया है। ज्योतिष शास्त्र तथा पुराणों में भी गुरुवार का खास महत्व कहा गया है। ज्योतिष की माने तो गुरुवार के दिन कुछ ऐसे काम हैं जिन्हें करने से जीवन में नकारात्मकता आती है। इतना ही नहीं, हमारे घर के बुजुर्ग लोग की हमें कुछ काम गुरुवार के दिन नहीं करने की सलाह देते हैं। आइए यहाँ जानते हैं ऐसे कौन से सात कार्य हैं जो गुरुवार थर्सडे को कतई नहीं करना चाहिए। एक, कबाड़। आपको बता दें कि गुरुवार के दिन ना तो पूरे घर की साफ सफाई करे और ना ही कबाड़ को घर से बाहर निकाले, क्योंकि गुरुवार के दिन घर की अधिक साफ सफाई या मकड़ी के जाले झटकना शुभ नहीं माना जाता है। अत इस बात का ध्यान रखें। दो, नाखून न काटें। गुरुवार को नाखून काटना शुभ नहीं माना गया है। यह धन हानि होने का प्रबल संकेत है। इससे घर के मुखिया की तरक्की कम होती है या बाधित होती है। घर में पीड़ा आती है। इसी वजह से बृहस्पतिवार के दिन नाखून काटने से बचना आवश्यक है। तीन, शेविंग करना। किसी भी जन्म कुंडली में दूसरा, दो और ग्यारहवां, ग्यारह भाव धन के स्थान होते हैं। गुरु ग्रह इन दोनों ही स्थानों का कारक ग्रह होता है। गुरुवार को गुरु ग्रह को कमजोर किए जाने वाले काम करने से धन की वृद्धि रुक जाती है। धन लाभ की जो भी स्थितियां बन रही हों, उन सभी में रुकावट आने लगती है। गुरुवार के दिन शेविंग करना भी इसीलिए निषेध है। शरीर के बालों को साफ करना गुरुवार के दिन उचित नहीं माना जाता है। अत दाढ़ी तथा सिर के बाल नहीं कटवाने चाहिए। चार, बाल कटाना। गुरुवार के दिन बाल ना धोने वाला तर्क भी यहाँ भी लागू होता है। इस दिन बाल भी नहीं कटवाना चाहिए। बाल कटवाने का संतान और पति के जीवन पर गलत असर पड़ता है। उनकी उन्नति बाधित होती है। अत सावधानी रखें तथा गुरुवार के दिन बाल काटना अवॉइड करें। पाँच, पोछा लगाना। जिस तरह बृहस्पति का प्रभाव शरीर पर रहता है, उसी तरह से घर पर भी बृहस्पति का प्रभाव उतना ही गहरा होता है। वास्तु के अनुसार घर में ईशान कोण का स्वामी गुरु होता है। ईशान कोण धर्म और शिक्षा की दिशा है। अत।